नमस्कार, मैं डॉ.ओम प्रकाश बैरवा, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय jhalawar। आज हम ऋग्वेद के दसवें मंडल के नब्बेवें नंबर के सूक्त पुरुष-सूक्त का अध्ययन करेंगे। इसके देवता पुरुष तथा ऋषि नारायण है। इस मंत्र में ऋषि ने परम पुरुष विराट परमेश्वर की विशेषताओं का वर्णन किया है। ओम सहस्र शीर्षा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात स भूमिं विश्वतो भृत्वा अतिष्ठदशांगुलम्। सहस्र शीर्षा पुरुष है, सहस्र अक्ष है, सहस्रपात स भूमिं विश्वत वृत्वा अति ऐतिष्ठत दशांगुलम। पुरुष है यह परम पुरुष विराट परमेश्वर। सहस्र शीर्षा, सहस्र यानी हजारों, अनंत, शीर्षा यानी सिर वाला, सहस्राक्ष है, सहस्र यानी हजारों, अक्ष यानी नेत्र या आंखों वाला, सहस्र पात है, सहस्र यानी हजारों, पात यानी पैरों वाला। यह परम पुरुष विराट परमेश्वर हजारों सिर वाला, हजारों आंखों वाला और हजारों पैरों वाला है। स भूमिम विश्वतः, स वह परमेश्वर जो परम पुरुष है वह भूमिम पृथ्वी को विश्वतः चारों ओर से वृत्वा व्याप्त करके दशांगुलम अतिष्ठत है। दशांगुलम दस अंगुल परिमाण में अति अतिष्ठत पार करके स्थित है। वह भूमि को चारों ओर से व्याप्त करके दस अंगुल प्रमाण में ब्रह्मांड को पार करके स्थित है, अर्थात वह परम पुरुष ब्रह्मांड को भीतर और बाहर से व्याप्त किए हुए है। सहस्र शीर्षः सहस्रम शिरांसि यस्य सह सहस्राक्ष है, सहस्रम अक्षिणी यस्य सह सहस्र अक्षी सहस्रपात सहस्रम पादः यस्य है सहस्रपाद है। पुरुष है पुरी सेते अर्थ में पुरी सी और के। दशांगुलम दशानाम अंगुलीनाम समाहार है। दस अंगुली समासांत अच प्रत्यय और टीका लोप दशांगुल। दशांगुल पद का ऋग्वेद में अन्यत्र प्रयोग नहीं हुआ है। उव्यट ने इस पद का अर्थ दस इंद्रियाँ अथवा दस अंगुली के प्रमाण का हृदय प्रदेश या नासिका का अग्रभाग किया है। पुरुष का सायण ने प्राणियों की समष्टि के रूप में स्थित ब्रह्मांड शरीरी विराट पुरुष, उव्यट ने नारायण नाम वाला पुरुष और महीधर ने अव्यक्त महद आदि से विलक्षण चेतन पुरुष अर्थ किए हैं। भूमि पद का अर्थ उव्यट के अनुसार भुवन कोश की भूमि और महीधर के अनुसार ब्रह्मांड लोकों की भूमि या पाँच महाभूत है। इसमें अनुष्टुप छंद है। अगला मंत्र देखिए। पुरुषे वेदं सर्वं यद्भूतं यच्च भव्यम् उतामृतत्वस्येशानो यदन्येनातिरोहति। पुरुष एविदं सर्वं यत् भूतं यत् च भव्यम् उत अमृतस्य ईशान यत् अन्येन अतिरोहति। इदम सर्वम पुरुष एव है। इदम यानी यह सब कुछ जो दिखाई दे रहा है, सर्वम सब कुछ पुरुष एव है, वह परम पुरुष ही है। जो कुछ हमको यहाँ कुछ दिखाई दे रहा है वह परम पुरुष ही है, अर्थात पूरी जो पूरा जगत है वह ईश्वर से व्याप्त है। यत भूतम यत च भव्यम, और यत यानी जो, भूतम यानी जो घटित हो चुका है, और यत और च और यत जो भव्यम होने वाला है, अर्थात भूतकाल और भविष्यकाल, ये सब भी उस परमात्मा में ही है या उसके द्वारा ही निर्मित है। उत और अमृतस्व ईशान है, अमृतस्व है जो अमृता रूपी है, ऐसे ईशान परमेश्वर से यत जो अन्य है, अन्न आदि या जो भोग्य पदार्थ आदि है वो अतिरोहती जो है वह सब व्याप्त हैं या उसी से बढ़ता रहता है। यह सब कुछ दृश्यमान वर्तमान जगत पुरुष ही है, जो कुछ हो चुका है अर्थात भूतकालीन और जो कुछ होगा अर्थात भविष्यकालीन जगत भी पुरुष ही है, और वह पुरुष देवताओं का अथवा अमृत का स्वामी है। जो पुरुष अन्न अर्थात प्राणियों के भोग पदार्थों के कारण बढ़ता है अर्थात इस दृश्यमान जगत रूप अवस्था को प्राप्त होता है। भव्यम भू धातु से यत प्रत्यय करके भव्यम, ईशान ईश सानत से ईशान, अमृतस्व न मृ उक्त अमृत और अमृतस्य भाव अर्थ में त्व प्रत्यय। अमृत का अर्थ जल, सुधा और मोक्ष भी है। जो पुरुष जल या सुधा का या मोक्ष का स्वामी है। अगला मंत्र देखिए। एतावानस्य महिमा तो जयांश पुरुषे पादोऽस्य विश्वभूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवि। एतावानस्य महिमा अतः ज्यायान च पुरुषः पादः अस्य विश्वाभूतानि त्रिपात अस्य अमृतम दिवि। एतावान है इन गुणों से युक्त या विशेषताओं से युक्त अस्य महिमा, इस जो परम पुरुष है इसकी महिमा है। ये जो अभी विशेषताएं बताई गई है इन विशेषताओं से युक्त है या इन महिमाओं से युक्त है। पुरुष है च अतः ज्यायान है, च और जो पुरुष है वह अतः इससे भी ज्यायान यानी बढ़ करके है। जो विशेषताओं का वर्णन किया गया है उन विशेषताओं से भी अधिक बढ़ करके है। विश्वाभूतानि अस्पाद है। विश्वहा संपूर्ण जो भूतानि यानी जो भूत है, जो पदार्थ हैं, वे अस्य पाद है। अस्य यानी इसका पाद यानी एक पैर है। उस परमात्मा का या परम पुरुष का ये जितना भी जो प्राणी आदि या जो पदार्थ हैं, ये सब उसके एक पैर हैं। अस्य त्रिपाद अमृतम दिवि। और इस जो परम पुरुष के जो त्रिपाद तीन पैर हैं, वह अमृतम, जो अमरता रूपी वाला है या जो अविनाशी रूप से दुबी यानी दो लोक में व्याप्त है, इतनी इसकी महिमा है। अर्थात भूत, भविष्य, वर्तमान काल, त्रयवर्ती यह समग्र जगत इसकी महिमा मात्र है, इसका स्वरूप नहीं, और इसलिए यह पुरुष तो इससे भी अधिक विराट ही है। संपूर्ण प्राणी अर्थात यह समग्र जगत तो इसका केवल एक पाद चौथाई अंश है। इसके तीन पाद, तीन चौथाई अंश अविनाशी रूप से द्युलोक में अर्थात स्वयं प्रकाश रूप में अवस्थित रहते हैं। एतावान एतद मतुप महिमा महत इमनिच प्रत्यय से महिमन बना। ज्यायान अयमनियो अतिशयेन प्रशास्य अर्थ में ईय सुन प्रत्यय होकर जय च सूत्र से प्रशस्य के स्थान पर जय आदेश और ई सुन के ई को आ आदेश। त्रिपात त्रयाणाम पादानाम समाहार है। पादस्य लोपोवस्त्यादिभ्य सूत्र से पाद के एकालोप। मैकडोनल्ड ने दिव्य का अर्थ स्वर्गलोक में और पीटरसन ने आकाश में किया है। इसमें अनुष्टुप छंद है।